माया के सामने आध्यात्मिक आदमी जितना वज्र सा कठोर होता जाता है, अपने आंतरिक जगत में वो उतना ही कोमल होता जाता है। जहां उसको नहीं झुकना वो झुक नहीं सकता, सर काट लो, और बाकी वो पूरा झुका झुका मिटा मिटा ही घूमता है। मोमबत्ती होती है ना, मोमबत्ती, शमा, वो जब तक प्रज्वलित नहीं हुई थी कभी आपने उसको आंसू बहाते देखा? और एक बार उसको लौ लग जाए फिर देखिए वो कैसे रोती है, और जितना वो रोती है उतना वो मिटती है। देखिए ना मोमबत्ती के आंसू दोनों ओर से गिर रहे होते हैं, गर्मा गर्म आंसू। जब तक प्रकाश नहीं था तब तक आंसू भी नहीं थे।
प्रणाम आचार्य जी। प्रश्न मैं छोटा ही रखूंगा, लेकिन उससे पहले मैं कंटेक्स्ट देना चाहूंगा ताकि मैं बात ढंग से समझा सकूं। आचार्य जी, मैं काफी टाइम से सुन रहा हूँ आपका, आपने जो समझाया भी है, और मैं कुछ अचीवमेंट्स ये भी है कि मैं धीरे धीरे पतला भी हो रहा हूँ, घर भी छोड़ा है अपना, माँ बाप के घर में रहता था, और पुराने रिश्ते भी जिस टाइप से बने थे वो खत्म करे हैं। लेकिन मुझे अभी भी लगता है मेरी हालत उस रानी जैसी ही है जो आपने बताया था। अब मैं आपसे प्रश्न पूछना चाह रहा हूँ कि आचार्य जी, कुछ टाइम से मैं बहुत ज़्यादा एक्सट्रीमली भावुक हो जाता हूँ, मैं ऑलमोस्ट रो पड़ता हूँ हर दू, हर दूसरे दिन। कुछ ऐसे सिचुएशंस वो हैं कि जब मैं किसी की कोई हेल्प- मदद मांग रहा होता है, मैं तभी भी रो जाता हूँ कि उसकी हालत ऐसी क्यों है। और अ, कोई मुझे अपना टाइम देता है थोड़ा बहुत, तो मैं उसमें भावुक हो जाता हूँ कि वो मेरी बात सुन रहा है। और तीसरे टाइप में मैं उस सिचुएशन में रो जाता हूँ जब आप कोई चीज़ समझाते हैं तो वो जो प्यार की गहराई दिखती है, मैं उसमें भी रो जाता हूँ। तो मैं इतना कमजोर कैसे हो रहा हूँ? मुझे लगता है कि मुझे भी बहुत प्यार चाहिए, और अ, मैं सोचता हूँ कि मैं इतना कमजोर इसलिए भी हो रहा हूँ और अकेलापन इसलिए भी हो रहा है, बचपन में जब
ये रोने और कमजोरी में तो कैसे जोड़ा आपने?
कमजोर लोग रोते हैं आचार्य जी।
हाँ, किस फिल्म में सुना कि जो कमजोर होते हैं वो रोते हैं? रोने का आप विरोध कर रहे हो, ये आपकी समस्या है। और आप ऐसा भारी विरोध कर रहे हो कि आप उस समस्या को यहाँ तक ले आए। और ये बात आपको लोक संस्कृति ने और फिल्मों ने और साधारण किस्म की बातचीत ने सिखा दी है कि <clears throat> रोना तो कमज़ोरी का लक्षण होता है। रोना किसी बात का लक्षण नहीं होता है। हुँ? बात कुछ समझ में आई, आंखों से आंसू बहने लगते हैं, उसमें कुछ विशेष है ही नहीं, पर उसका विरोध करोगे तो लगेगा अरे कुछ गड़बड़ हो गई, कुछ विशेष हो गया, कुछ खास हो गया, अरे मैं रो पड़ा, चलो जल्दी से चलते हैं, सवाल पूछते हैं, ये दुर्घटना क्यों हुई, ये त्रासदी क्यों हुई कि मैं रो पड़ा। इसमें क्या है, रो पड़े तो रो पड़े, पता भी नहीं चलना चाहिए रो पड़े। मैं इतनी बार सत्रों के बीच में रो पड़ता हूं, कभी पता भी चला?
कभी आवाज़ कांप गई होगी तो थोड़ा आप जान गए होगे कि कुछ हुआ है, नहीं तो पता भी नहीं चलता होगा। न मुझे पता चलता है, ना आपको पता चलता ना मुझे, क्योंकि कोई विशेष बात है नहीं। बड़ी भारी बात बता दी, मैं हर दूसरे दिन एक बार रो पड़ता हूँ, मैं हर दिन पांच बार रो पड़ता हूँ, मुझे ही नहीं पता चलता। गाड़ी चल रही होती है, साथ में कोई बैठा होता है, मैं कहीं जा रहा हूँ, बाहर देख रहा हूँ, बाहर देखते देखते ये हो गया, उसमें कुछ है ही नहीं विशेष, इतना होता है कि पता ही नहीं चलता। उसमें क्या ऐसा खास है? इंसान हो, जानवर ऐसे नहीं रोते, इंसान हो तो रोगे। हुँ? कुछ दिखता है, जीवन का कोई सत्य उद्घाटित होता है, उसमें चेतना का और आंखों का होगा कोई रिश्ता। आंखें थोड़ी सी बारिश कर देती हैं, उसमें इतनी क्या खास बात है कि उसको समस्या बना लिया।
कमजोर आचार्य जी, अंदर से लगता है कि मैं कहीं कमजोर तो नहीं हो रहा हूँ।
तो मैं तुमसे दस गुना ज़्यादा कमज़ोर हूँ फिर। हुँ? इसमें कमज़ोरी कहाँ से आ गई? कमज़ोरी नहीं है, एक सिद्धांत है जो पकड़ लिया है कि रोने में बड़ी कोई बुराई हो गई, कुछ नहीं हो गई। क्यों विरोध कर रहे हो? और जीवन की ऊंचाइयों के साथ कुछ है ऐसा कि वहां पर अहम पिघलने लगता है। ऐसा भी कह सकते हो कि अहम ही पिघलता है तो आंखों से थोड़ा सा बह निकलता है। कि है ऐसा, इसमें क्या करो। एकदम कोई घटिया फिल्म होगी, मैं देख रहा होता हूँ, उसमें कुछ भी नहीं होता, एकदम बेकार फिल्म, पर उसमें बीच में कोई बात किसी ने कुछ ऐसी बोल दी, मैंने न जाने उसका क्या अर्थ कर लिया और हो गया। उसमें विशेष क्या है? हाँ, बस ये ना करना कि हक्का फाड़ के रो पड़े और अगल बगल वालों को दुखी कर दिया, छाती पीट रहे हैं और आर्तनाद कर रहे हैं। चुपचाप गरिमा के साथ आंसू बहा लो, आगे बढ़ जाओ, खुद को भी ना पता लगे। रोने का अनिवार्य संबंध दुख से नहीं है। दुख में तो बेहोश लोग भी रो लेते हैं। रोने का अनिवार्य संबंध चेतना से है। हुँ? और उसकी कार्य प्रणाली समझ में आए ये जरूरी नहीं है। आप समझते रहो, उसके साथ जो कुछ हो रहा है वो हो रहा है। आपको क्या पता है, जब आप समझते हो, बोध, अंडरस्टैंडिंग, तो शरीर में और क्या क्या होता है आपको कुछ पता भी है? नहीं पता ना। जब नहीं पता तो शिकायत करने भी नहीं आते। जब आप समझ रहे होते हो ना तो आपकी ब्रेन वेव्स भी बदल जाती हैं, उसकी शिकायत करने आए क्या कभी? तो वो भी तो एक शारीरिक ही परिवर्तन हुआ ना, कि आप मौन थे, आप ध्यान में थे, हुँ? और भीतर यहाँ जिस तरीके से मस्तिष्क में सर्किटरी ऑपरेट करती है और वेव्स चलती हैं, वो चीज़ें बदल गई। उसकी कभी शिकायत करी? नहीं करी, क्योंकि वो दिखाई नहीं देता और ऐसे पता नहीं चलता कि आँसू है। बहुत कुछ बदलता है शरीर में। चेतना जब ऊपर चढ़ती है ना शरीर में, बहुत कुछ बदलता है। हम अभी बात तो कर रहे थे कि आँखें बदलती हैं, आँखें बदलती हैं, मस्तिष्क बदलता है, कहने वालों ने कहा है पूरा शरीर बदलता है। तो उस बदलाव में एक अंश ये भी है कि आँखें थोड़ी सी वर्षा करने लग जाती हैं। वो कोई बहुत महत्व देने की बात नहीं है, वो कुछ ऐसा नहीं है कि हाय हाय आज कुछ बहुत खास हो गया, क्यों? You know today I wept. Wept क्या है इसमें? कुछ नहीं है। जैसे भीतर कुछ सफाई हो रही है और यहाँ से वो सारा जो माल है साफ हो रहा है, वो निकलता जा रहा है। हम्म मोमबत्ती होती है ना, मोमबत्ती, शमा, वो जब तक प्रज्वलित नहीं हुई थी कभी आपने उसको आँसू बहाते देखा? और एक बार उसको लौ लग जाए फिर देखिए वो कैसे रोती है, और जितना वो रोती है उतना वो मिटती है। देखिए ना मोमबत्ती क्या, तो दोनों ओर से गिर रहे होते हैं गर्मा गर्म आँसू। जब तक प्रकाश नहीं था तब तक आँसू भी नहीं थे। ये सब मत कर लीजिएगा कि रो पड़े तो कमजोरी आ गई, कुछ हो गया, कुछ नहीं हो गया। क्या हो गया? इन आंसुओं का रिश्ता अगर दुख से है भी तो ये बड़ा खास दुख है। ये वो वाला दुख है कि दुखिया दास कबीर है जागे और रोए। और अगर चेतना के रास्ते पर आगे बढ़ना है तो ये सब फिल्मी सिद्धांत छोड़ दीजिए कि रोने से नामर्दगी पता चलती है। तो मौर पौरुष और मर्दानगी किसमें है कि घूंसा मारते चलो दूसरों को? क्या है? कुछ नहीं। जितना आप आगे बढ़ोगे ना इस यात्रा में, उतना आप पाओगे कि बहुत कोमल होते जा रहे हो। ये विचित्र बात है, क्योंकि एक और तो हम बात करते हैं उस सूरमा की जो छाती पे तीर खाता है, सम्मुख सहना तीर, हम्म, जो सर पहले कटाता है बाद में मैदान में जाता है। और दूसरी ओर हम कह रहे हैं कि जैसे जैसे आप बोध यात्रा पर आगे बढ़ते हो वैसे वैसे सुकोमल होते जाते हो। हाँ, होते जाते हो। वो कोमलता संवेदनशीलता है, सेंसिटिविटी है।
जो बातें आपको पहले पता ही नहीं चलती थी, आपके मानस पटल पर अंकित ही नहीं होती थी, रजिस्टर नहीं होती थी, वो बातें अब आपको दिखाई देने लगती हैं। यही तो है प्रज्ञा नेत्र का खुलना। और जब कुछ पता चलने लगता है, दिखाई देने लगता है, तो आंखें फिर झरना बनती हैं बीच बीच में। समझ में आ रही है बात? दुख वो साधारण दुख नहीं है कि मेरा कुछ छिन गया तो दुखी हो गए, किसी ने कुछ बुरा बोल दिया तो दुखी हो गए, अपमान हो गया, यही सब बातें। आशा लगाई थी, आशा टूट गई तो दुखी हो गए, ये वो वाला रोना नहीं है। इस रोने का कारण आवश्यक नहीं है कि आप जान पाएँ। आपको बड़ा विचित्र लगेगा कि इसमें आंसू बहाने की क्या बात है, आप अपने आप से पूछोगे, कोई उत्तर मिलेगा नहीं, पर अब आंसू हैं वो बह रहे हैं, अब क्या। धीरे धीरे करके आपके लिए ये चीज़ इतनी साधारण हो जाएगी कि आप खुद ही कोई सवाल पूछना छोड़ दोगे। आप कहोगे इनका तो काम है दिन में चार बार बहना, तो ये अपना बहती रहती हैं, हम क्या करें इनका। ये कुछ गा रहे होते हैं, अचानक हो जाता है अपना, आंखें गीली हो गई, ठीक है। खरगोश को जाइए ऐसे हथेली पे उठाइए, उसको देखिए, एक मिनट देखिए, लगता है कि कुछ हो गया, ठीक है। माया के सामने आध्यात्मिक आदमी जितना वज्र सा कठोर होता जाता है, अपने आंतरिक जगत में वो उतना ही कोमल होता जाता है। जहां उसको नहीं झुकना वो झुक नहीं सकता, सर काट लो। और बाकी वो पूरा झुका झुका मिटा मिटा ही घूमता है, जैसे बहुत कोई कोमल पत्ती हो कि उस पर एक बूंद भी पड़े तो वो झुक जाए, वो इतना कोमल हो जाता है। इसे संवेदनशीलता बोलते हैं ना। <clears throat> वृक्ष का तना होता है, भारी तना, और उस तने पर क्या है? बहुत सारा छिलका, छार, बार्क। उस पर कितनी भी बूंदें गिरे कुछ पता चलता है? कुछ अंकित नहीं होता, कुछ रजिस्टर नहीं होता। और एक सुकोमल नई कोपल होती है, उस पर एक छोटी सी बूंद गिरती है, क्या होता है? वो ऐसे कांप जाती है। आध्यात्मिक आदमी उस पत्ती की तरह हो जाता है एक अर्थ में, और उस तने की तरह हो जाता है दूसरे अर्थ में। जब स्थितियां और प्रतिकूलताएं उस पर वार करते हैं तो वो तना बन के खड़ा रहता है। मैं कौन हूं? हम तने हुए हैं, हम मैं तना हूं। और और प्रेम में वो कैसा होता है?
किसलय। हम्म, एकदम नई ताजी पत्ती देखिए कैसी होती है, उसका हरा रंग भी अलग होता है। अभी अभी बिल्कुल कुंवारा हरा रंग उसका वैसा होता है कि जो जो बात दूसरे के लिए किसी महत्व की ही ना हो, वो उस बात पर कंपित हो जाता है। तने जैसा अकंप, अजीब बात। एक और तो इतना अकंप, आप उसको हिला नहीं सकते, अडिग, अटल। और दूसरी ओर जीवन के प्रति इतना प्रस्तुत कि छोटी से छोटी बात में भी संवेदनशील।
जी जी, एक्चुअली यही कंफ्यूजन हो रही थी मेरे साथ कि कुछ कुछ चीज़ों में मैं हो गया हूँ पहले से बेहतर, और एक जगह पर मैं देखता हूँ कि मैं ऐसा हो गया हूँ। इसलिए मैंने कोशिश करी कि अपनी ज़िंदगी में थोड़ा सा और विज्ञान लाऊं, तो मैंने साइकोलॉजी और फिलोसफी पढ़ना शुरू किया कि साइकोलॉजिकल लेवल पे कहीं मेरे साथ कुछ ट्रॉमा वाली दिक्कत तो नहीं कहीं उसकी वजह से। बट आपसे ही पूछना था कि क्या हो रहा है, तो आपने मुझे समझाया कि ये कमजोरी नहीं है, ये कोमलता है, संवेदनशीलता है।
आगे बढ़ो, ठीक है, आगे बढ़ो। इन सब बातों का बहुत संज्ञान नहीं लेते, और इस तरह की बहुत चीज़ें होंगी, उनको विशेष मत मान लेना। लोग फंस जाते हैं, लोग अध्यात्म में एक दो कदम आगे बढ़ते हैं और उनको कुछ शारीरिक अनुभव होने लग जाते हैं, उनको लगता है बहुत कुछ खास हो गया, बहुत कुछ खास हो गया। जैसे आंसू कह रहे हो ना, वैसे और बहुत चीज़ें होती हैं। हम्म, विचार बदलते हैं, रिश्ते बदलते हैं और बहुत अनुभव होते हैं, उनका उल्लेख करना मैं ज़रूरी नहीं समझता। करूंगा तो जो अनुभव नहीं हो रहा होगा वो भी आपको होने लगेगा। हम बड़े मायावी लोग हैं ना, ज़बरदस्ती के अनुभव कर लेते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं आप जब आगे बढ़ते हो, पर उनमें कुछ विशेष नहीं है। तो उनको ऐसा नहीं मानना होता कि कुछ हो गया कुछ हो गया। मानोगे कुछ हो गया तो आगे नहीं बढ़ पाओगे। और लोग पूछा करते हैं, नहीं कुछ तो पंद्रह साल से नहीं, आप अपने कुछ एक्सपीरियंसेस बताइए। क्या बताएं, रोज़ ही होते हैं, हज़ार तरह के होते हैं, पर उसमें इतना कुछ खास है नहीं कि हम आपको बताएं। वो चाह रहे होते हैं जो विशेष स्पिरिचुअल एक्सपीरियंसेस होते हैं ना, वो सुनना चाहते हैं कि ये हुआ था, वो हुआ था। क्या बताएं? और वो बताने से आपको कुछ लाभ होता हो तो बताएं, और उनका अपना कोई महत्व हो तो बताएं। वो तो मील के पत्थर की तरह है, आगे बढ़ते रहोगे तो उस तरह होता रहता है।
लेकिन इतना जान लीजिए कि जो व्यक्ति उन बातों को विशेष समझे और उनकी डुगडुगी बजाए, वो व्यक्ति आगे नहीं बढ़ रहा है। जो व्यक्ति बार बार यही बताए कि मुझे अमुक तरह के आध्यात्मिक अनुभव हुए और मुझे ऐसा हुआ, फिर मुझे वैसा हुआ, फिर मुझे ऐसा लगा, ये जान लीजिए ये आगे नहीं बढ़ा है, ये कहीं अटक के रह गया है और इसकी बात सुनोगे तो हानि हो जाएगी। ये सब होता रहता है। अपन इन मील के पत्थरों के लिए थोड़े ही चल रहे हैं, हम तो प्रेम में चल रहे हैं ना, हमारी मंजिल ऊपर है, उधर शिखर। बीच के इन पत्थरों का हम क्या गाना शुरू कर दें।
एक आचार्य जी बस लास्ट ये था कि जो मैं आपसे बात कर ही रहा था कि मुझे प्रेम चाहिए, ये जो प्रेम की चेष्टा भी हो रही है, ये एक और रीजन लगता था कि मुझे तो प्रेम ऊपर जाने से होना चाहिए, मैं क्यों चाह रहा हूँ कि मुझे गहरा प्रेम मिले, ये क्यों चाह रहा हूँ मैं कि मुझे आपसे या फिर ऐसे वाले प्रेम की बात नहीं करना चाह रही जी जो रोमांटिक वाला है, बट गहरे वाला प्रेम की बात, इसकी चेष्टा क्यों आ रही है, बढ़ क्यों रही है? और
नहीं, वो भी वैसा ही है जैसे वो आँसू वाली बात थी। एक सिद्धांत है जिसको आप प्रेम बोल रहे हो, नहीं तो आप यहाँ अभी घंटे भर बैठ करके मेरी बात सुन रहे थे, वो प्रेम ही है। मैं नहीं भी बोल रहा होता, यहाँ आप संत कबीर को सुन लें, आप लाओत्जू को सुन लें, आप श्री कृष्ण को सुन लें, वो प्रेम ही है। तो आप कैसे शिकायत कर सकते हो कि प्रेम नहीं मिला? मिल तो रहा है, रोज़ रोज़ मिल रहा है, बरस रहा है, पर आपके पास एक अलग सिद्धांत है और जो आपको मिल रहा है वो सिद्धांत से मेल खाता नहीं। तो सब कुछ पाकर भी आप अपने आप को कह रहे हो कि मैं तो कोरा रह गया। मिल तो रहा है प्रेम, और कितना चाहिए? हम्म, सब कुछ पाते हुए भी कह रहे हो नहीं मिल रहा, तो फिर ऐसे की प्यास कैसे बुझे? जिसने हंस लगा रखी हो कि नहीं अभी भी पानी मिला नहीं, उसका तो फिर वही है, मोहे सुन सुन आवे हँसी। हम्म, सब कुछ मिला हुआ है और फिर भी क्या शिकायत है? पानी में मीन प्यासी, मीन कह रही पानी नहीं है, बाकी पानी नहीं मिला, पानी नहीं। या वाटर क्राइसिस चल रही है आजकल। और कितना प्रेम दें? पूरी गीता के 700 श्लोक क्या है? प्रेम वर्षा ही तो है।
जी आचार्य जी, समझ आ रहा है।
तो बस हो गया, फिर क्यों? कौन सा वाला चाहिए प्रेम फिर? हम्म? कौन सा प्रेम चाहिए?
नहीं, नहीं।
हम्म,
सबसे गहरा प्रेम वैसे
नहीं नहीं, बता के जाओ, चाहिए कौन सा वाला प्रेम?
इमोशनल वाला जो पहले चाहिए था उसकी चेष्टा कम हुई है।
हम्म,
और मैं अगर देखता भी हूँ ना कि मुझे अगर अपने पार्टनर में कोई पार्टनर नहीं है अभी, लेकिन देखता भी हूँ कि चाहिए प्रेम, तो सबसे पहले मैं ये देखता हूँ कि मुझे काश उस लेवल का गहरा प्रेम मिल जाए जो मैं यहाँ पर भी देखता हूँ कबीर साहब।
कैसे पता चलेगा वो मिल गया?
आचार्य जी जब मैंने गीता पढ़ी है, कबीर जी को भी पढ़ा, और उसमें ये होता है कि तुम्हारे सेल्फ को मिटा देते हैं वो तुम्हारे सबसे ग्रेटर गुड के लिए।
अच्छा, सेल्फ मिट गया तो पता किसको चलेगा कि सेल्फ मिट गया?
अगर वो नहीं पता चलता आचार्य जी, जैसे कि सेल्फ मिट गया।
हाँ। पर पता, पर पता लगाने की पूरी तैयारी है और पूरा आग्रह है। आग्रह भी क्या है, पहले ही पता है कि किसको प्रेम बोलते हैं, एक छवि है उसको प्रेम बोलते हैं, ऐसा हो जाए तो इसको प्रेम बोलेंगे। चलो रोमांटिक इमोशनल प्रेम से ऊपर उठे तो आध्यात्मिक प्रेम की भी एक छवि है।
सभी बना देते हैं।
कैसी छवि है कि जैसे वो सूफी विरलिंग होती है, वो गोल गोल सूफी घूम रहे हैं तुर्की में, हम्म, या भारत में भी ऐसा ही है, वो गोल गोल घूमते हैं, कहते हैं हमें आध्यात्मिक प्रेम हुआ है, तो वो छवि पकड़ ली है। छवि पकड़ लोगे तो प्रेम मिला हुआ होगा, फिर भी प्रेम से वंचित रह जाओगे।
सभी छोड़नी पड़ेगी। जी। सभी छोड़नी पड़ेगी। जी।
नदी किनारे मैं खड़ी, जो जल मैला हो। नदी किनारे मैं खड़ी, जो जल मैला हो। मैं मैली पिया उजरे, मिलन कहाँ से हो रे साधो, मिलन कहाँ से हो। नदी किनारे मैं खड़ी, जो जल मैला हो। नदी किनारे मैं खड़ी, जो जल मैला हो। मैं मैली पिया उजरे, मिलन कहाँ से हो रे साधो, मिलन कहाँ से हो। लिखा लिखी की है नहीं, देखा देखी बात।
लिखा लिखी की है नहीं, देखा देखी बात। दुल्हा दुल्हन मिल गए, फीकी पड़ी बारात रे साधो, फीकी पड़ी बारात। लिखा लिखी की है नहीं, देखा देखी बात। लिखा लिखी की है नहीं, देखा देखी बात। दुल्हा दुल्हन मिल गए, फीकी पड़ी बारात रे साधो, फीकी पड़ी बारात।
ना मंदिर में ना मस्जिद में, ना काबे कैलाश में, ना काबे कैलाश में, मैं तो तेरे पास में, मैं तो तेरे पास में। धन्यवाद सर।
धन्यवाद।
सर इन्होंने आचार्य जी का जो किताबों वाला अभी जो बच्चों का सेशन था स्कूल में वो वीडियो देखा था, तो उससे ये अपनी सीख बता रहे हैं आपको।
हम्म, यही थी सीख मेरी कि किताब हमारी सच्ची गुरु है। हम उन उनके साथ उनको पढ़ते हैं और वो हमें अच्छी सीखें देती हैं। मैं एक हितोपदेश किताब भी पढ़ता हूँ, उसमें कहानियां हैं, मुझे बहुत अच्छी लगती हैं वो कहानियां और उनकी सीख भी मुझे अच्छी लगती है। तो ये मैंने सीख उनमें उनकी वीडियो में सीखी थी। कबीरा गर्व ना कीजिए, कबू न हंसिए कोई, अब अजहू ना समुद्र में, ना जाने क- कब क्या होई कबीरा, ना जाने कब क्या होई। मन मैला तन उंजला, बगुला कपटी अंग, तासो तो कौआ भला, तन मन एक ही रंग कबीरा, तन मन एक ही रंग।